कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर होगा और कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, शुभ तिथि क्या है, शुभ नक्षत्र क्या है, राहु काल क्या है, सारी बात आपको विस्तार से मैं बताऊंगा। और तत्पश्चात बताऊंगा कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और महामंत्र का जप करने से आपको क्या लाभ होगा। 12 राशियों के भी बारे में बताऊंगा कि आज की 12 राशियां क्या कहती हैं, कौन विदेश जाएगा, किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सक बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको रियल एस्टेट से लाभ मिलेगा, किसकी राजनीतिक गतिविधि बढ़ेगी, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, ये भी बताऊंगा। शुभ अंक क्या है, शुभ रंग क्या है, किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा और किस अंक के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है, सारी बातें आपको बताऊंगा। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन उनके भी बारे में बताऊंगा और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 18 जनवरी 2024, दिन है गुरुवार। सूर्योदय होगा सवेरे 7:14 पर, सूर्यास्त होगा शाम को 5:48 पर, चंद्रोदय होगा सुबह 11:52 पर, चंद्रास्त होगा अगले दिन 1:48 पर। आज चंद्रमा रहेगा mesh rashi में, शुक्ल पक्ष है और अष्टमी तिथि है, अश्विनी नक्षत्र है, सिद्ध योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है 12:10 से लेके अपराह्न 12:52 तक रहेगा। राहु काल है दोपहर आपका 1:50 से लेके 3:10 तक रहेगा और दक्षिण दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखा कि चंद्रमा है mesh rashi में, तो जो mesh rashi के जातक उनके लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आप कोई भी कार्य करते हैं तो उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। राहु काल में कोई कार्य न करें और दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर छोटी दूरी की यात्रा है तो दही गुड़ खा के यात्रा करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा, इस बात का ध्यान रखना है। और शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए लाभदायक होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः। यह जो महामंत्र है, जो देवताओं के गुरु हैं, देवगुरु बृहस्पति, उनका महामंत्र है। आपकी कुंडली में अगर बृहस्पति ग्रह अच्छा है तो आप चतुर्दिक विकास होता है, व्यक्ति बुद्धिमान होता है, एकेडमिक कैरियर उसका अच्छा होता है, यश पद प्रतिष्ठा में प्राप्ति होती है। यदि आपकी कुंडली में बृहस्पति ग्रह खराब है तो आप इस महामंत्र का जप करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। हल्दी की माला से एक माला, तीन माला हर बृहस्पतिवार के दिन करिए और पीले रंग का वस्त्र धारण करिए। निश्चित रूप से आपका बृहस्पति ग्रह मजबूत होगा।